संक्रांति के दिन मांझे से हुआ एक युवा घायल। उस युवा को माहिम के अस्पताल में भर्ती कराया गया है और इस मामले की सूचना मिलते ही विलेपार्ले पुलिस ने इस मामले को दर्ज कर लिया है। सूत्रों के मुताबिक घायल हुए व्यक्ति का नाम स्वप्निल गायकर बताया जा रहा है और उनकी उम्र 29 साल है, जो इस हादसे का शिकार हो गए। ये हादसा विलेपार्ले के सहारा जंक्शन पर हुआ था। आपको बता दें कि गायकर कांदिवली के ऑफिस में काम करता है और वो वहीं से अपने दोस्त के साथ विलेपार्ले के इलाके में पहुंचा और जब वो उस इलाके में अपनी मोटरसाइकिल पर घर जा रहा था, उसी दौरान गायकर ने बताया कि अचानक से पतंग का मांझा उसके गले में आकर अटक गया और जब उसने अपने हाथों से मांझे को निकालने की कोशिश की तब हाथों में गहरी चोट आ गई और खून बहने लगा और ये गले से भी खून बहने लगा, जिसके बाद लोग उन्हें तुरंत अस्पताल में ले गए और उनका इलाज करवाया गया। अब वो ठीक है। विलेपार्ले पुलिस ने गायकर का स्टेटमेंट दर्ज कर लिया है, लेकिन इस मामले में एफआईआर दर्ज नहीं की गई क्योंकि ये पतंग का मांझा कहां से आया था ये सब जानकारी नहीं थी।